Site selection की बात करें तो सबसे पहली चीज जो दिमाग में आती है मछली पालन में, वो आती है पानी की उपलब्धता, वाटर अवेलेबिलिटी। तो आपकी जगह पे पानी प्रचुर मात्रा में होना चाहिए। अब देखिए, अगर जो आप डैम्स में कर रहे हैं कल्चर, अगर जो आपने पंचायत का तालाब लिया है या फिर आपने झील तालाब कोई जो होती है पट्टे पे ली है, तो उसमें तो आपको दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि ऑब्वियसली उसमें पानी होगा। लेकिन अगर जो आपका खुद का फिश फार्म आप खोलने जा रहे हैं तो वहां पे पानी की उपलब्धता बहुत जरूरी है। वहां पे आपको ये पता होना चाहिए कि पानी कितने लेवल पे है नीचे, पानी की क्वालिटी कैसी है। आप पास की लैब में किसी भी, जो हर स्टेट में एक या हर डिस्ट्रिक्ट में एक लैब रहती है, आप वहां से पानी की जांच करवा सकते हैं। अमूमन तौर पे ज़्यादा पानी में डिफरेंस नहीं आता है। कभी-कभी होता है पानी का जो पीएच होता है, ये कुछ पैरामीटर्स हैं मछली पालन में पानी के ऊपर, जो मैं आगे आपको डिस्कस करूंगा। तो पानी का पीएच कभी-कभी ऊपर नीचे रहता है, हार्डनेस जो पानी की रहती है, वो सब चीज़ें हमको थोड़ा उसमें देख के करना है। मैं आपको एक टेबल दे दूंगा लास्ट में, जिससे आप उसको एक, अ, क्या बोलते हैं, कंपेयर कर सकते हैं कि क्या पैरामीटर्स हमारे पानी में होने चाहिए। तो पानी की उपलब्धता जो है वो सबसे पहली चीज है जो हमको देखनी है साइट सिलेक्शन में। उसके बाद जो हमको देखना है वो है सॉइल, सॉइल क्वालिटी। आपकी सॉइल क्वालिटी मतलब मिट्टी की गुणवत्ता। मिट्टी की गुणवत्ता भी बहुत जरूरी है, जितना जरूरी पानी है उतनी जरूरी मिट्टी भी है। यहाँ पे आपको कोशिश करनी है कि आपकी जो जगह है वो या तो काली मिट्टी क्ले सॉइल हो या तो काली पीली मिट्टी का मिक्सचर हो या पीली मिट्टी हो, क्योंकि इन सॉइल्स में पानी रुकता है। क्या होता है, हर सॉइल की एक वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होती है। तो जो काली मिट्टी पीली मिट्टी रहती है इनकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज्यादा रहती है, मतलब कि अगर जो उसमें पानी डालेंगे तो वो पानी को पकड़ के होल्ड करके रखेगी। तो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज्यादा होने से क्या होता है, हमें बार बार पानी नहीं भरना पड़ता तालाब में, जिससे हमारा एक तो समय बचता है, दूसरा हमारी पावर बचती है, क्योंकि हम लोग इलेक्ट्रिसिटी यूज करेंगे बार बार तालाब में पानी भरने से। क्योंकि अगर जो पानी रिसता रहा, अगर जो आपका थोड़ा सैंडी सॉइल है, मतलब थोड़ा रेतीला है, थोड़ा पथरीला है, मोरम वाली है, तो उसमें पानी अगर जो वो रिसेगा तो बार बार आपको पानी फिल करना पड़ेगा, जिससे आप बहुत परेशान हो जाएंगे आगे चल के। इसलिए इसी टाइम जब आप साइट सिलेक्ट कर रहे हैं उसी टाइम आप मिट्टी का भी ध्यान रखिए। कभी कभी एक और चीज होती है, ऊपर के दो, एक दो फीट तो काली मिट्टी रहती है, लोग बोलते हैं कि देखो हम तो यहाँ पे खेती कर रहे हैं तो काली मिट्टी है, आप ये जमीन खरीद लो। लेकिन दो, दो फीट के बाद जो मिट्टी आती है, कभी-कभी वो पथरीली होती है, कभी-कभी वो मुरम वाली होती है, तो आपका तालाब तो थोड़ा गहरा ही कूदेगा ना, तो आपका पानी तब भी रिसेगा। इसलिए जब भी आप, अ, वहां की मिट्टी की जांच करें तो चार फीट का लगभग गड्ढा खोदें, उसके बाद उसकी लेयर को देखें कि पूरी काली मिट्टी है या नहीं है। तो आपको दूसरी चीज ध्यान रखनी है वो है सॉइल क्वालिटी। तीसरा, वहां पे इलेक्ट्रिसिटी होनी चाहिए। अब चूंकि हम लोग कमर्शियल फार्मिंग में जा रहे हैं, हम अगर डैम कर रहे हैं तब भी वहां पे इलेक्ट्रिसिटी होनी चाहिए कि वहां पे आपको अपना सिक्योरिटी वाला बंदा बिठाना पड़ेगा जिसके लिए इलेक्ट्रिसिटी जरूरी है। लेकिन अगर जो आप fish farming कर रहे हैं अपने खुद के फार्म पे, तो इलेक्ट्रिसिटी तो मस्ट है। बायोफ्लॉक्स कर रहे हैं तो चौबीस घंटे चाहिए, लेकिन अगर पॉन्ड फार्मिंग कर रहे हैं कम से कम आपको दिन की बारह घंटे की इलेक्ट्रिसिटी वहां पे होनी चाहिए, क्योंकि कभी आपको पानी फिल करना है, कभी आपको एरेटर चलाना है, बहुत सारी चीजें लगती रहती हैं। उसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी के बाद आपको रोड कनेक्टिविटी बहुत अच्छी चाहिए। ये जो है ये one of the important point है साइट सिलेक्शन में, क्योंकि देखिए अगर जो आपका जो फार्म है वो रोड से थोड़ा दूर हुआ, क्या होता है जब आपने मछली को पाला अब हो गई है मछली आपकी हार्वेस्ट करने लायक। हार्वेस्ट करने लायक मतलब अब आपको बड़ी हो गई मछली अब मार्केट में बेचनी है। तो इसके लिए छोटे छोटे विक्रेता रहते हैं जो कि आपकी मछली लेके जाते हैं। कभी कभी बड़ा होलसेलर भी आता है। तो जैसे बड़ा होलसेलर आया आपके पास मछली लेने, आपने बोला भैया इसको इकट्ठा आप ले जाओ, तो वो वहां पे अगर जो रोड कनेक्टिविटी नहीं है, रोड आपकी दूर है और उसको खेतों से होते हुए आना पड़ रहा है, तो क्या वहां पे दिक्कत आएगी? वो सबसे पहले आपकी मछली नहीं उठाएगा। वो क्या करेगा, उसके एरिया में जो ऐसे फार्म्स है जहां पे इजीली वो मछली रोड के थ्रू जाके लेके आ सकता है, पहले वो वहां पे उठाएगा, उनको रेट भी अच्छा देगा। उसके बाद आपके पास लास्ट में आएगा। अब लास्ट में आएगा तो आपको रेट भी कम देगा कि भैया मुझे बाहर से यहाँ यहाँ से रोड तक मछली ले जाने में बहुत दिक्कत आती है, तो मैं आपको रेट उतना दे नहीं पाऊंगा। इसलिए आपको क्या होगा, पूरे साल भर की जो मेहनत है आपकी वो पानी में मिल जाएगी, क्योंकि आपका पर केजी कॉस्ट पांच रुपए दस रुपए भी उसने कम कर दिया तो आपका प्रॉफिट कम होगा। इसलिए हमेशा जब भी आप साइट सिलेक्ट करें तो रोड की कनेक्टिविटी वहां पे जरूर हो। और आपको कभी भी कोई इमरजेंसी हो, जो आपका फार्म का लेबर है उसको कुछ मेडिकल इमरजेंसी हुई तो रोड पास होने से सारी चीजें बहुत ही सुविधाजनक हो जाती हैं। तो ये चार ऐसी बातें हैं जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं और कुछ बातें शेयर करूंगा साइट सिलेक्शन को लेके। अगला जो पॉइंट है जो कि आपको ध्यान रखना है अपने फिश फार्म के लिए साइट सिलेक्ट करते टाइम, वो है आपका ज्योग्राफिकल एरिया, मतलब कि भौगोलिक क्षेत्र उस जगह का। मतलब जो जगह है वो एक प्लेन होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि टीले वाली जगह आप ले रहे हैं, पहाड़ी वाली जगह आप ले रहे हैं, क्योंकि वहां पे तालाब बनाना का खर्चा बहुत ज्यादा पड़ेगा आपको सबसे पहले, क्योंकि आपको पहले वो टीला या वो पहाड़ी को हटाना पड़ेगा काट के, उसके बाद आप गहराई में उसमें गड्ढा करेंगे तो डबल आपका जो खर्चा लगेगा, टाइम लगेगा। इसलिए आप वहां का भौगोलिक क्षेत्र जरूर देख लें। उसके साथ ही साथ आपको वहां का क्लाइमेटिक एरिया भी, जो क्लाइमेटिक कंडीशंस होती हैं, जलवायु होती है वहाँ की, वो भी देखनी पड़ेगी। कहीं वहाँ पे बाढ़ तो नहीं आ रही है बार बार, क्योंकि बाढ़ आने से आपका पूरा जो मछली है वो बह के बाहर चली जाएगी। साथ ही साथ ऐसा एरिया ना होना चाहिए जहाँ पे बार बार भूकंप आए, बहुत तेज तूफान आए, तो इन एरिया से भी हमको बचना है। साइट सिलेक्शन करते टाइम हमको इन बातों का ध्यान रखना है। उसके अलावा लेबर वहां पे अवेलेबल होना चाहिए हमेशा। क्या होता है, जो fish farming है ना, लेबर इंसेंटिव वर्क है, वहां पे आपको लेबर लगने ही लगने हैं। कभी जाल चलाना है, कभी पानी में उतरना है। अब रात रात के दो बजे संभव नहीं है कि आप अकेले उतर के पानी में सारा काम कर लें, अगर जो इमरजेंसी केस में। तो इसलिए ऐसी जगह पे फिश फार्म अपना स्टेब्लिश कीजिए जहां पे आसपास लेबर्स आपको इजीली मिल जाए। उसके बाद आपको जो ध्यान रखना है कि आपके जो घर है जहां आप रहते हैं वहां से आपके फार्म का डिस्टेंस ज्यादा ना हो, बहुत ज्यादा दूर जमीन ना ले, क्योंकि क्या होता है ना, कई बार हम लोग लेबर के भरोसे अपना बिजनेस नहीं छोड़ सकते, बिजनेस हमको खुद के भरोसे पे ही छोड़ना पड़ेगा। तो अगर जो कोई इमरजेंसी फार्म पे आती है तो आपको फार्म से, घर से आपके फार्म तक जाने में बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा, तो वो चीज वहां पे बिगड़ जाएगी, आप उसको संभाल नहीं पाएंगे। इसलिए हमेशा आपको अपने फार्म से आपके घर की डिस्टेंस कम से कम रखनी चाहिए। तो जमीन खरीदने से पहले हमेशा ये बात का भी ध्यान रखिए। और जो लास्ट पॉइंट है हमारा वो है मार्केट। नियर बाय मार्केट जो है आपका, जहां पे आप अपनी मछली को सेल करेंगे वो ज्यादा दूर नहीं होना चाहिए। देखिए, फिश में क्या होता है, एक प्रोडक्शन कॉस्ट होती है। एक किलो मछली को तैयार करने के लिए एक कीमत देनी पड़ती है। जैसे कि आपने मान लीजिए पैंसठ रुपए किलो आपको पड़ा मछली को तैयार करना और आप मार्केट में उसको सत्तर रुपए किलो बेच रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर जो आपका जो मार्केट है वो आपके फार्म से मान लीजिए दो सौ ढाई सौ किलोमीटर दूर है, तो उस केस में क्या होगा, आपका दो सौ ढाई सौ किलोमीटर का जो ट्रांसपोर्ट कॉस्ट है लगभग बीस से पच्चीस रुपए लग जाएगा पर किलो। तो ये जो कॉस्ट बढ़ जाएगा आपका प्रॉफिट कम करेगा, तो कोई मतलब नहीं है आपका fish farming करने का। इसलिए हमेशा अपना फिश फार्म वहां पे स्टैब्लिश कीजिए जहां पे मार्केट पास में हो, आप आसपास मछली को बेच सके। तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो हमको देखने हैं site selection के टाइम पे कि हम हमारा तालाब जो बनाएंगे, कहीं पे भी फार्म बनाएंगे, उससे पहले हम ये सब चीजें एक बार जरूर देख लें। ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स और हैं, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, तो किसी को भी नजरअंदाज मत कीजिए, नहीं तो आपको फ्यूचर में, क्योंकि जमीन आप बार बार नहीं खरीदेंगे, एक बार आपने खरीद ली तो आपको जिंदगी भर वो चीजें झेलनी है अगर जो आपने इन चीजों पर ध्यान नहीं दिया।